उन बच्चों ने देशित गर्दी का रास्ता तर्क कर दिया है वो समझने लगे हैं कि देशित गर्दी का रास्ता बरबादी का रास्ता है जमू कश्मीर पुलीस के महरन देशक दिलबाग सिंग ने कहा है कि परदेश में आन तक बाद खत्म तो नहीं हुआ है लेकिन ये तेजी से गट रहा है कश्मीर संबाग के जिला बांडीपूरा में हाजिन में एक कारिकरम के बाद पतरकारों से बात करते हुए डिजीपी दिलबाग सिंग ने कहा कि पडोसी देश पाकिस्तान द्वारा ड्रोन की मदद से जमू कश्मीर में हत्यार और नशीले पदार्थ गिराने के प्रयासों को सुरक्षा बलो द्वारा बिफल किया जा रहा है उन्होंने कहा कि ड्रोन की मदद से नगदी, आईडी, हत्यार और नशीले पदार्थ गिराने के दुश्मूनत के मिशूबों को विफल करने के लिए बड़ी सफलता हासिर करते हुए बारी मात्रा में हत्यार, पैसे और नशीले पदार्थ जब्त किये गए है पुलीस महांड़े दिश्चक ने कहा कि नशा आम तकवाद से भी ज़्यादा चनोती पून है और जमू कश्मीर पुलीस इस बुराई को रोकने के लिए हर संभव प्रयास कर रही है बाड़ी पुरा से प्रिल्स आयाज की रिपॉर्ट बच्चों ने देश्चत गर्दी का रास्ता तर्प कर दिया है वो समझने लगे हैं कि देश्चत गर्दी का रास्ता बरबादी का रास्ता है आज बहुत सारे एविन्यूस बच्चों के लिए खेल कूद के अपने केरियर को बनाने के पड़ने लिखने के मौजूद है जो देश्ष्य गयद्टी ए उसके उपर काबू पाया है और जो बचिः हुई देश्ष्य गयद्टी है उसके खलाब भी कारवाई की जा रही है ड्रोन ड्रोपिंग के लिए बहुत सारे काउंटर मैयर्स हम लोगों ने ग्राउंड के उपर लगाए हैं उसमें बहुत सारी ड्रोन ड्रोपिंग जो लग लग तरे के नशे के जो समान है उसको पार से पाकस्तान से लाकर के जहां पर पुचाती है जिसके साथ एके फूट सेवान राइफल, पिस्टल, गरनेड, आईडीस भी वहां से पाकस्तान से बेजी जा रही है उनको कामजाबी से इंटरसेप्ट किया जाता है अभी तक सेंक्डों की तदाद में इस तरह के वैपन पकड़े गए हैं और क्वंटलों की तदाद में इस तरह की नशे की तसक्री जो पाकस्तान से होके आई चाहिए वो ड्रोन से आई जहां ग्राउन के जमीन के रूट से आई उसको पकड़ा गया है इस पे बहुत बड़ी कामजाबी पुलीस को और स्क्योर्टी फोर्सेज को मिली है ड्रोन की कारवाई पहले से कम हुई है मगर अभी भी जारी है हमारी कोशश है कि ड्रोन से जरिये से चाहे वैपन की स्मगलिंग हो चाहे नार्काटिक्स की स्मगलिंग हो उसको पूरी तरे रोक थाम की जाए, उसको रोका जाए, उसके लिए कारवाईयां मसलसल जा रही है पूरी जमो कुश्मीर के खिते में हर रेंज में खास महिम नशों के खलाफ इस वकद पुलीस ने शेड़ रखी है उसी महिम का नतीजा है कि हर जिला, हर सब्दूजन, हर थाना, हर रेंज, हर जोन इस काम में लगी हुई है कि हम नशे की तसक्री, नार्कोटिक्स के ट्रेड में, स्मगलिंग में जो लोग शामल हैं, उनके खलाफ सक्त करवाई करें बहुत सारी कामजाबी हमें बॉर्डर पे मिली है, जहां से नशा पार से आके बॉर्डर के करीब डंप होता है उसी नशे को आगे तसक्रों के जरिये से कश्मीर के जम्मू के लग-लग हिस्सों में पुचाया जाता है बहुत सारे नशे को आगे पंजाब और उसके आगे पुचाय जाता है हमने बहुत बड़े काटल ऐसे जो है उनको ध्वस्त किया है खतम किया है रिजौरी पुंच के एरिया में बहुत बड़ी कामज़ाबी मिली है जम्मों के đượcर पे कामज़ाबी मिली है हिंटर लेंड में जहां पर तस्क्री नशे की बॉर्डर से हो करके आगे पहुंचती है वहां पर भी कारवाई बराबर जा रही है और जहां पर भी जो लोग इस ट्रेड में शामल हैं उनके खलाफ कारवाई की जा रही है हमारे ड्रग डिडिक्शन सेंटर जमो किश्मीर पुलीस की तरफ से और सरकार के हॉस्पिटल की जरिया से लग लग जगों पे चल रहे हैं आज आपने देखा लोगों की डमांड की के बंडीपुर के साथ साथ हाजन में भी इस तरह का सेंटर कोई होना चाहिए हम लोग कोशिश करेंगे कि अगर लोग जैसा चाते हैं तो उनकी हम मदद करें जहां पर जे सकीम गौर्वर्मट ओफ इंडिया की मदद से लग लग जगों पे हम लोग लागू कर पा रहे हैं इस सकीम के सकोप को और आगे बढ़ाया जाए मगर इसमें टेक्निकल स्टाफ की जूरूत पड़ती है दुवाईयों की जूरूत पड़ती है हम कोशिच करेंगे कि हम ड्रग डीडिक्शन का जो मदद लोगों की करते हैं इसके सकोप को और ज्यादा बढ़ाये देखिए जहां पर हर चीज को बैलन्स करके चलना पड़ता है जहां आपको पता है कि अब शिरनगर में खास्तोर पे लाइंड ओर्डर की किसी भी तरह की कुछ समस्या जनली नहीं सामने आती है और बाकी जलों में लाइंड ओर्डर की करवाईयां किसी भी तरह की अभी तक नोटिस में नहीं आई हैं पूरा साल पिछला बहुत अच्छे से गुजरा है ये साल भी अभी तक मकंबल तोर पे अमनोमान से अच्छे तरीके से निकल रहा है मैं लोगों को अवाम को शुक्रिया कहना चाहता हूँ कि वो पाकिस्तान की साज़शों को और पाकिस्तान नवाज फोर्सेज को अजन्सीज को और अगनेजेशन को पचान चुके हैं जो दहां पर अलग-लग तरे का इश्तियाल दे करके लोगों को पत्थर मारने के लिए उक्साते थे अपने जाती और अलग-लग तरे के मुफाद के लिए लोगों को अपना फोर्डर बना के इस्तेमाल करते थे लोग इस बात को समयने लगे हैं अभी ये वकफ के हवाले से इतला है मगर इंतजामियां के हवाले से क्या फैसला है वो डूइजनल अड्मिस्टेशन अपने लेवल पर अभी उसी शू को देख रही होगी मैं अभी नहीं कह सकता हूँ कि उन्होंने क्या फैसला भी किया है